मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं astro tak की खास प्रस्तुति कमल नंदलाल की भविष्यवाणी आपका राशिफल। इस राशिफल में बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के राशिफल की, साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सरल उपाय, राशि अनुसार ही आपका शुभ अंक और शुभ रंग भी, पंचांग बताएंगे और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा विशेष उपाय जो आपके जीवन की किसी खास समस्या को चुटकी में दूर कर देगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं कमल नंदलाल के भविष्यवाणी की पंचांग के साथ में। तो दिन है गुरुवार का, तारीख है 8 फरवरी 2024, माघ कृष्ण त्रयोदशी पर चंद्रमा धनु राशि और उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में रहेंगे। दिन का शुभ अंक रहेगा 9, शुभ रंग रहेगा नारंगी या केसरी, शुभ दिशा रहेगी ईशान, राहु काल रहेगा। दोपहर में एक बजकर अट्ठावन मिनट से लेके शाम में तीन बजकर बीस मिनट तक। भद्रा रहेगी पाताल की भद्रा, ये अशुभ नहीं मानी जाती है। ये रहेगी सुबह ग्यारह बजकर सत्रह मिनट से लेकर के रात को नौ बजकर बयालीस मिनट तक। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा शाम को छह बजकर पाँच मिनट से लेकर रात को आठ बजकर पैंतालीस मिनट तक। इसके अलावा सुबह ग्यारह बजे से लेकर डेढ़ बजे तक का भी मुहूर्त बहुत विशिष्ट रहेगा, लेकिन ये जो मुहूर्त है शाम को छह बजकर पाँच मिनट से लेकर रात को आठ पैंतालीस तक, ये प्रदोष का समय है और विशेष क्या है, सौम्य योग बन रहा है। ऐसे में खासम खास माघ शिवरात्रि मनाई जाएगी। बड़ा विशेष दिन है और इस दिन विशेष रूप से देवाधिदेव महादेव के निमित्त तिलों से विशिष्ट पूजन किया जाता है। आज आपको विशेष उपाय में बताएंगे ऊपरी बाधा यानी कि जादू टोने से कैसे मुक्ति पा सकते हैं आप। उसके लिए राशिफल को आखिर तक देखिएगा। शुरुआत करते हैं कमल नंदलाल के भविष्यवाणी के राशिफल की पहली राशि मेष यानी एरीज के साथ में। मेष राशि वालों, आपके कुछ कामों में रुकावट आ सकती है। जॉब में बदलाव करने से बचने की मैं आपको सलाह देता हूं। कार्यक्षेत्र में वाद विवाद के कारण तनाव रह सकता है। किसी काम में जल्दबाजी करने से आपको बचना होगा। दाम्पत्य जीवन भी सुखमय रहेगा। एक छोटा सा उपाय करें, किसी गरीब कन्या को रेवड़ी भेंट करें। शुभ अंक 9 रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की बात करेंगे। कारोबार में धन लाभ के योग हैं, नौकरी पेशा लोगों की पदोन्नति के योग हैं। कार्यक्षेत्र में सहकर्मियों का सहयोग मिलेगा। करियर में आगे बढ़ने के मौके मिलेंगे। आय में बढ़ोतरी की भी संभावना है। ऐसे में एक छोटा सा उपाय करें, गाय को उड़द खिलाएं। शुभ अंक 6 रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। तीसरी राशि मिथुन यानी जमुना की बात करेंगे। मिथुन राशि वालों, ऑफिस में कुछ नई जिम्मेदारियां मिल सकती हैं। आपके रुके हुए कामकाज पूरे हो सकते हैं। कारोबार में कुछ नए लोग आपसे जुड़ सकते हैं। लव मेट की यानी कि प्रेमी की मदद से धन लाभ के योग भी हैं। सामाजिक कार्यक्रम में आप शामिल भी हो सकते हैं। एक छोटा सा उपाय कीजिए, गाय को गुड़ तिल का लड्डू खिलाइए। शुभ अंक 5 रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा।
चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। कर्क राशि वालों, फंसा हुआ पैसा आपको प्राप्त हो सकता है। कारोबार में नए सौदे होने की संभावना है। आपके आत्मविश्वास में बढ़ोतरी के योग हैं। दुर्घटना चोट लगने की भी संभावना है, इसलिए आपको संभल कर रहना है। हालांकि समाज में मान प्रतिष्ठा में वृद्धि हो सकती है। एक छोटा सा उपाय करें, तिल के लड्डू बनाकर जल में प्रवाहित करें। शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। सिंह राशि वालों, कारोबार में नुकसान के योग हैं। जल्दबाजी में कोई फैसला लेने से बचें। अधूरे काम निपटाने में कुछ परेशानी आ सकती है। परिवार में क्लेश का वातावरण रह सकता है। माता जी की सेहत को लेकर आप कुछ परेशान रह सकते हैं। ऐसे में एक छोटा सा उपाय कीजिए, दीपक जलाकर उसकी सात बार परिक्रमा कीजिए। शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। छठी राशि कन्या यानी वर्गो की बात करेंगे। कन्या राशि वालों, कारोबार में कुछ बड़े फैसले आपको लेने पड़ सकते हैं। पैसों की स्थिति में सुधार आने की संभावना है। किसी बड़ी कंपनी से जॉब का आपको ऑफर मिल सकता है। राजनीतिक क्षेत्र से जुड़े लोगों को सफलता मिलने की संभावना है। रुका हुआ काम भी आपका बन सकता है। ऐसे में एक छोटा सा उपाय करें, गरीब कन्याओं को वस्त्र भेंट करें। शुभ अंक पाँच रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। सातवीं राशि तुला यानी कि लियो की बात करेंगे। रुके हुए काम पूरे होने की योग हैं। ऑफिस में सहकर्मी आपका विरोध कर सकते हैं। कारोबार में कुछ नया करने की आप योजना बना सकते हैं। कुमारों को विवाह के प्रस्ताव मिलने की संभावना है। धन के लेन देन में फायदे के सौदे हो सकते हैं। ऐसे में एक छोटा सा उपाय कीजिए, गाय को हरा चारा खिलाइए। शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। नौकरी पेशा लोगों के लिए समय अच्छा रह सकता है। चली आ रही परेशानियां सुलझ सकती हैं। नया काम करने का आपका मन बन सकता है। कारोबारी फैसले बहुत सोच समझ करके लें, इसके लिए आपको सलाह है। सेहत के मामले में आपको सावधान रहने की मैं सलाह देता हूँ। एक छोटा सा उपाय करें, तिल के लड्डू जल में प्रवाहित करें। शुभ अंक नौ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। नवी राशि धनु यानी सेजिटेरियस की बात करेंगे। नौकरी पेशा लोगों के कामकाज में रुकावट आने की संभावना है। कामकाज के सिलसिले में आप बाहर जा सकते हैं टौर पे। सेहत के प्रति आपको सावधान रहना होगा। दूसरों पर आंखें बंद करके भरोसा ना करना आपके लिए हित कर रहेगा। अच्छे लोगों से जुड़ने का मौका भी मिलेगा। एक छोटा सा उपाय कीजिए, किसी गरीब कन्या को तिल की मिठाई भेंट कीजिए। शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉर्न की बात करेंगे। कुछ पुरानी परेशानियां खत्म होने की संभावनाएं हैं। रुके हुए कामकाज पूरा करने की आप कोशिश करेंगे। किसी पर भी आंखें मूंद कर भरोसा ना करें, यह आपके लिए बेहतर रहेगा। पार्टनर से अनबन के योग हैं। अपनी भाषा पर थोड़ा सा नियंत्रण बना रखें और एक छोटा सा उपाय करें, किसी मंदिर की साफ सफाई करें। शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। कारोबार में अनुभवी लोगों से सलाह मिलेगी। अचानक धन लाभ के योग हैं। महत्वपूर्ण लोगों से मुलाकात होगी जिससे आपको लाभ हो सकता है। करियर के मामले में तरक्की मिलने की संभावना है। दोस्तों के साथ में कहीं घूमने फिरने भी जा सकते हैं। ऐसे में एक छोटा सा उपाय कीजिए, गाय को उड़द की कचौड़ी खिलाइए। शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला।
बारहवीं राशि मीन यानी पाइसेस की बात करेंगे। ऑफिस में कोई नई जिम्मेदारी आपको मिल सकती है। सेहत के मामले में आपको सावधान रहना होगा। आय के नए स्रोत मिलने के योग हैं। रोजगार प्राप्ति के प्रयास सफल रह सकते हैं। संतान से कोई शुभ समाचार मिल सकता है। ऐसे में एक छोटा सा उपाय करें, काली गाय को उड़द खिलाएं गुड़ के साथ में। शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। तो दोस्तों समय है आज के विशेष उपाय का, वो विशेष उपाय जो ऊपरी बाधा यानी कि जादू टोने से मुक्ति दिलवाएगा। बेहद खास दिन है, ये है माघ शिवरात्रि। ऐसे में देवाधिदेव महादेव के पूजन का विधान है। तो क्या करें आप, शिवलिंग का पूजन करें और ऊपरी बाधा से मुक्ति पाने के लिए शिवलिंग पर आपा मार्ग के पत्ते पर थोड़े से काले तिल रखकर चढ़ा दें और इस पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाल जाप करें, ओम कपालवते नमः। ये होता है कपाल, तो ओम कपालवते नमः। आश्वस्त करता हूं आपको, ऊपरी बाधा, जादू टोना, कालू काला जादू टोना, इन सबसे निश्चित मुक्ति मिलेगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी। इजाजत दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए Astro Tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।